हे गाइस, टैक्स के बारे में एक छोटा सा अपडेट आया है, वो भी स्टॉक Market के ऊपर। तो मैंने सोचा आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूं, ठीक है। और ये किसके तरफ से आया है, तो ये आया है Finance ministry के ऊपर, ठीक है। तो पूरी डिटेल में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। अगर आप टैक्स में आते हो, मान लीजिए कि intraday करते हो, देखिए पूरी न्यूज़ यहाँ पर बताई गई है। Big announcement by finance ministry on script wise reporting of share, देख सकते हैं ये शेयर के बारे में बात हो रही है, मतलब शेयर Market के बारे में है, ठीक है। Share in income tax return, what it means for stock market traders, ठीक है। अब देखिए जितने भी लोग हैं स्टॉक Market में ट्रेडिंग वगैरह करते हैं, ज़्यादातर लोग intraday प्रेफर करते हैं क्योंकि उनको intraday अच्छा लगता है, ठीक है। चाहे जो भी करते हैं, intraday करते हैं या short term करते हैं, बहुत सारे लोग स्विंग ट्रेडिंग करते हैं। तो इसमें क्या होता है ना कि income tax लगता है और income tax में गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। लेकिन इतना याद रखिएगा कि अगर आप शेयर Market में काम करते हो तो आपको income tax कंपलसरी देना ही देना है, क्योंकि आप गवर्नमेंट बोलती है कि स्टॉक Market में वही लोग काम करते हैं जिनका फाइनेंशियल कंडीशन थोड़ा स्ट्रांग होता है, ठीक है। तो इसीलिए वहाँ से income tax लेना ज़रूरी है। अब देखिए ये तो मुझसे ज़्यादा आप लोगों को अच्छी तरीके से पता होगा income tax के बारे में, ठीक है। और ज़्यादातर सी एस लोग को पता होता है कि देखिए अगर आप income tax नहीं देते हो और ज़्यादा कोई समस्या आती है तो आपको जेल भी हो सकती है, ठीक है। और अगर आप सही तरीके से income tax देते हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी यहाँ पर। तो ये खबर जो है लगभग एक दिन पहले आई है। यहाँ पर देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इन ए मेजर announcement, ठीक है, the finance ministry has said there is no requirement for script wise reporting in the income tax return from day trading. अभी देखिए डे ट्रेडिंग का मतलब तो आप लोगों को पता होगा intraday, ठीक है। intraday, intraday ज़्यादातर लोग करते हैं ना, तो intraday में आप लोगों को स्क्रिप्ट वाइज income tax देने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूरा डिटेल देने की यहाँ पर देखिए आपको बताया गया है, नो नीड टू, यहाँ पर देख सकते हैं no requirement for script wise reporting in the income tax, किस में, income tax में, ठीक है। तो सबसे पहला हुआ intraday, फिर short term सेल या परचेज। बहुत सारे लोग परचेज भी करते हैं, जैसे फ्यूचर में हो गया, ऑप्शन में हो गया, निफ्टी बैंक निफ्टी या कुछ भी करते हैं वो लोग, तो उधर में क्या होता है सेल और परचेज भी आ जाता है, तो वहाँ पर भी। और उसके साथ साथ परचेस ऑफ लिस्टिंग शेयर, अगर लिस्टिंग गेन भी होता है आप लोगों को या बिजनेस गेन में, तो वहाँ पर आप लोगों को स्क्रिप्ट वाइज income tax देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये एक छोटा सा, छोटा सा एक रिलीफ है, ठीक है, यहाँ पर। और यहाँ पर क्या आपको दिया जा रहा है, ये आपको क्लैरिफिकेशन आपको दिया जा रहा है, क्योंकि देखिए जो सोशल मीडिया में जो बहुत सारे ऐसे न्यूज़ आते हैं जहाँ पर थोड़ा सा कुछ मिस्टेक भी हो जाता है, लेकिन income tax में हम मिस्टेक नहीं कर सकते जब भी आप फाइल करने जाते हो, ठीक है वगैरह। तो इसलिए आपको ना यहाँ पर मतलब जो कॉन्क्रीट न्यूज़ होता है वो आपको पता होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आपको गवर्नमेंट बोल रही है कि जो स्क्रिप्ट वाइज डिटेल है, ठीक है, वो income tax में वो आप लोगों को देना पड़ेगा। किस में आप लोगों को देना पड़ेगा, ये आप लोगों को reporting of the long term, ठीक है, कैपिटल गेन में आप लोगों को देना पड़ेगा। यहाँ पर ये कंपलसरी है चीज़, ठीक है। अगर आप यहाँ पर आपको नहीं दोगे तो यहाँ पर थोड़ा बहुत आपको समस्या आ सकती है। तो short term intraday में तो बच जाओगे, और देखिए आप लोगों को कैसे देना है वो भी आपको बताया जा रहा है, ठीक है। Comparing different value, different value को आप लोगों को कंपेयर करना है, सच एज जैसे कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ आपको फोकस करना पड़ेगा, कॉस्ट, किसका कॉस्ट, स्टॉक का, ठीक है, कितना प्राइस है, सेल प्राइस आपने कितने पे सेल किया, and market price, market price क्या था जब आपने वहाँ से ख़रीदा था, as on January thirty first, ठीक है, two thousand eighteen, for each share, each share का मतलब होता है हर एक क्वांटिटी, हर एक क्वांटिटी पे, ठीक है, यूनिट, ठीक है, वही यूनिट है। There is need to capture the scrip wise detail for come, मतलब वहाँ पर जो भी आपको गेन होगा यहाँ पर आपको स्क्रिप्ट वाइज पूरी डिटेल में आप लोगों को जानकारी देनी पड़ेगी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में। अब देखिए होता क्या है कि जो intraday है ना, intraday में लोग बहुत ज़्यादा काम करते हैं, जैसे कि एक ही दिन में, एक ही दिन में वो फोर या फाइव टाइम सेल और परचेस कर लेते हैं, जिसकी वजह से रिकॉर्ड रखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो intraday और short term में क्या होता है, short term बहुत सारे लोग क्या करते हैं, दो दिन या दस दिन, पंद्रह दिन, दो महीने ऐसे रखते हैं और बेच देते हैं। तो यहाँ पर भी अब देखिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, येस बैंक की देखिए जब बहुत ज़्यादा गिर रहा था, बहुत ज़्यादा गिर रहा था, तो लोगों ने जम के बेचा भी होगा, ठीक है, बेच के भी पैसा कमाया होगा, तो उसका भी तो होना चाहिए ना। लेकिन डिपार्टमेंट बोल रही है, ठीक है, Finance ministry से यहाँ बोला, बोला गया है कि डिपार्टमेंट बता रही कि स्टॉक एक्सचेंज से ही टैक्स वेरिफिकेशन कर लिया जाएगा, टैक्स वेरिफिकेशन कर लिया जाएगा, फिर भी ठीक है कोई प्रॉब्लम आने से वो आप लोगों को नोटिस भेज सकती है। तो मैं तो आप लोगों को बोलूँगा लॉन्ग टर्म सही रहेगा, लॉन्ग टर्म में पैसा भी बनेगा, सेफ भी रहोगे और टैक्स भी लगेगा। देखिए ये चीज़ है ना बहुत भारी पड़ता है आप लोगों को, कैसे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अगर आप काम कर रहे हो स्टॉक Market में, आपको टैक्स देना है कि नहीं देना है, टैक्स देना है कंपलसरी है, ब्रोकरेज का ब्रोकर को ब्रोकरेज भी देना है, ठीक है, तो वो भी आपको चला जाएगा, ठीक है, ठीक है, वो भी चला जाएगा। आप चाहे किसी भी जगह में आपने डीमैट अकाउंट ओपन किया हो, उसके साथ साथ आपको अगर लॉस हो जाता है तो वो भी चला जाता है, मतलब लॉस या प्रॉफिट चाहे जो भी हो, ठीक है, प्रॉफिट या लॉस आपको कुछ भी हो, लेकिन आपको टैक्स देना पड़ेगा, ब्रोकर को ब्रोकरेज देना पड़ेगा, और आपको क्या मिलता है लास्ट में कुछ भी नहीं मिलता, क्योंकि आपके पैसे से ही तो यहाँ पर जाता है ना। मान लीजिए आपके पास हंड्रेड रुपीज़ है, हंड्रेड रुपीज़ में से टू रुपीज़ आपको टैक्स लग गया, वन रुपीज़ आपको ये लग गया, ठीक है, और ऊपर से हो लगता है आप लोग को टेन रुपीज़ लॉस हो गया, तो सब मतलब यहाँ पर सब मिक्सिंग होता है। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं तौर पर, ठीक है, ऐसा नहीं होता, ठीक है, तो मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। होता क्या है कि आपको टैक्स भी लगता है, ब्रोकरेज भी लगता है, और ऊपर से आपको लॉस भी हो जाता है। और ये किसमें ज़्यादातर होता है, intraday वगैरह, ये short term में जल्दी जल्दी बेचते हो खरीदते हो तो वो थोड़ा मुश्किल होता है। तो मेरे हिसाब से वो करना सही नहीं है। आप लॉन्ग टर्म के लिए खेलोगे तो उसमें आप लोगों का प्रॉफिट भी होगा और वहाँ पर आप सही तरीके से काम भी कर सकते हो। और देखिए शेयर Market में बहुत ज़्यादा ये होता है, फाइनेंशियल कंडीशन ही होती है, यहाँ पर बहुत सारे लोग बड़े-बड़े अमाउंट से काम करते हैं, तो यहाँ पर टैक्स भरना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि टैक्स देना चाहिए हर तरीके से। और अगर कुछ होती है तो गवर्नमेंट पकड़ भी लेती है। तो अगर आप स्टॉक Market में काम करते हो तो मुझे लगता है कि आप लोगों को कंपलसरी पता होना चाहिए कि टैक्स कहाँ कितना कैसे लग रहा है, नहीं तो अगर आपको नहीं पता रहेगा तो आप कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो प्रॉब्लम में फैलने से पहले, ठीक है ना, वहाँ जाने से पहले आप पूरी जानकारी ले लिया करो कि अगर आप कहाँ पैसा लगा रहे हो, कौन से स्टॉक में कितना क्या लगा रहे हो, कहाँ लगाना सही रहेगा, क्या करना सही रहेगा, intraday future option, Nifty, bank Nifty, ये टारगेट वगैरह सब कुछ आपको सोच विचार करना चाहिए। और टैक्स के बारे में तो बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि लोग यहाँ बड़े बड़े अमाउंट से काम करते हैं, तो गवर्नमेंट पूछताछ भी करती है कि कहाँ से इतना ज़्यादा होता है, क्या सही है क्या गलत है करके, ठीक है। तो और अगर आप स्टॉक Market में नए हो और आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में ओपन किया जा रहा है बिल्कुल सही है, आपका डीमेट अकाउंट फ्री में, प्लस में आप लोग को नॉलेज भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे भी आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि एंजल और जीरोधा दोनों अच्छे प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा सेफ रहता है। यहाँ पर एक ग्रुप है, ये एंजल का ग्रुप है, जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, क्या बेचना है, नहीं बेचना है, intraday future option, short term, long term trading, ये सब आपको वहाँ पर बताया जाता है। ये एंजल का खुद का ग्रुप है। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में आपको वो लोग ऐड करते हैं, ठीक है। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी intraday ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो।